यह पार्टी के नेता जितने भी राम मंदिर के उधगाटन में पहुँचेंगे, यह सारे के सारे मीट मच्शी सब खाते हैं और राम मंदिर के उधगाटन में पहुचेंगे आप देखिएगा, और वहां से राम का नारा लगाएंगे, इनका एक युसूल है, सुभा को पीओ 900 ग्राम साम को पीओ 200 ग्राम और फिर बोलो जैसरी राम एक आसा राम था ये जहासा राम है नरेंदर मोदी जी जहासा राम है इन जहासा राम ने देश को जहासे मडाल लखा है पार्टी नहीं ये गिरो चल रहा है जो गिरो इस देश को बरबाद करने का काम कर रहा है देश म मुसल्मानों को गले से लगाते हैं उनके तो हातों पर किस तक लेते हैं और मैं कहता हूं कि आप अगर मोधी को वोट देते हैं तो दीजिए आज आपकी जो हालत है अगर उससे बत्तर हालत पर नरिंदर मोधी ने इस देश को लाके खड़ाना कर दिया तो मेरा नाम बदल दी जिएगा जिन मुसल्मानों की आप बात करते हो पहुंच चाहिए आप इंडिया गेट और देख लीजिए कि सहीदों में किसका नाम सबसे आदा रिख हुआ है उसमें आएगा आपको मुसल्मानों का निकल कर आप क्या बात करते हैं मीर उस्मान अली ने इस देश को पांच बचाता और वो यह था कि जितने भी पक्ष के सांसद हैं उनको उठाकर बाहर बिठाल दिया जाए और नरेंदर मोदी जी संसद को अपना पार्टी का रहले समझ रहे हैं जिसमें सिर्फ मोदी जी की वावाई और उनकी जैकारे के नारे लगाने वाला ही व्यक्ति इस अज आईमेफ की रिपोर्ट सामने आई है आईमेफ इस देश के लोगों को पता भी नहीं होगा कि आईमेफ है क्या आईमेफ यानि अनतराष्टे मुद्रा कोस उसने एक रिपोर्ट जारी करी है और उस रिपोर्ट में उसने कहा है कि भारत के उपर 205 लाग किरोड रुप करोड रुपे का करजा था जिस करजे को बढ़ाकर नरेंदर मोदी जी ने 9 साल में 85% बढ़ाया और भारत देश के उपर 155 लाग करोड रुपे का करजा कर दिया गया था लेकिन जब आप उस रिपोर्ट को अपडेट करेंगे तो भारत देश के उपर 205 लाग करोड जी कर दिया हिंदू मुसल्मान में हिंदूस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद ने कहीं न कहीं देश के एहम मुद्दों को जनता के सवालों को दबा कर दफन कर दिया इस देश की मीडिया 24 घंटे टीवी खोल के देखो मंदिर मस्जिद हिंदू मुसल्मान पा वालों का जवाब है नहीं भारत देश के ओपर यह जो करजा चड़ रहा है यह करजा तभी उतर सकता है जब देश के लोग एक जुठ होकर वेपार करें और देश तभी तरक्की कर सकता है जब देश में नई-ई-नई कमपनिया बने जब सारा उद्योग एक उद्योग पती के हाथ में दे दिया जिसका नाम अंबानी और अडानी है जनता को कंगाल करके अंबानी और अडानी को माला माल कर दिया अंबानी और अडानी पर सवाल करने पर पार्लेमेंट के अंदर लोग की सदस्ता चली जाती है नरिंदर मोधी अडानी को लेकर जवाब नहीं देते हैं और अगर कोई संसद में पूछ ले कि संसद के अंदर कैसे इतनी बड़ी चूग हो गई तो संसदों को निकाल भार खड़ा कर दिया जाता है अब एक मैं आपको बताता हूं कि भारत कैसे पहुंचा एक सो पांच लाग करोड के करजे से कैसे दो सो पांच लाग करोड के करजे तक पहुंचा अब मैं आपको दिखाता हूं यह पोस्टर जो पहले बहुत चलता था लेकिन अब यह पोस्टर विलुक्त हो गया है अब तो सिर्फ टीवी चैनल और अख़बारों पर एक ही चीज़ दिखाई जाती है मंदिर मस्जिद हिंदू और मुसलमान ठीक है लेकिन तस्वीरों में यह नहीं दिखाया जाता कि यह तस्वीर है साओधी के प्रिंस और हम भारे देश के मुसलमानों से भाजपा की बेहद नपरत और दूसरी और विदेश के मुसलमानों को गले से लगाते हैं उनके तो हातों पर किस तक लेते हैं आज की डेट में कोई मुद्दा इस देश के अंदर नहीं दिखाया जाता यह रिपोर्ट है ग्लोबर हंगर इंड बंगलादेश बनाया नेपाल इसमें आपका 69 नंबर पर है और स्री लंका 60 वे स्तान पर है और भारत की आपको रैंकिंग की बात करें तो 107 वे नंबर भारत है ग्लोबर हंगर इंडेक्स यानि भुकमरी के मामले में और यह मेरे कोई घर का डाटा नहीं है आप जाके इसक बता दूँ जिसमें जो हमारे देश के उद्योग पती है उनका करजा माप किया गया किसान का करजा माप करने पर सरकार कहती है कि हमारे पास पैसा नहीं है हमारे पास बजट नहीं है लेकिन जिस तरीके से अपने वेपारी मित्रों का करजा माप किया जाता है चाहे वो भार देश के ओपर कर जाए और मैं पूछना चाहता हूं कि 24 घंटे घर पर खाली बैठे ठलूए बैठे उन तमाम आंधवक्तों से जिनके बच्चे पढ़े लिखे नहीं है और वो इस देश के नौजवानों को नसियत दे रहे हैं कि आप पकॉड़े तलें मैं पूछना चाहता ह यह जहासा राम है कौन है जहासा राम नरिंदर मोधी जी मैं खुले आम बोलता हूं नरिंदर मोधी जहासा राम है इन जहासा राम ने देश को जहासे मडा लखा है पार्टी नहीं यह गिरो चल रहा है जो गिरो इस देश को बरबाद करने का काम कर रहा है देश में मैसिज क्रिक कर रहा है हिंदू मुसल्मान का मंदिर और में पहुंचेंगे ये सारे कि सारे मीट मच्ची सब खाते और राम मंदिर के उधघवाटन में पहुंचेंगे आड़ देखेगा और वहां से राम का नारा लगाएंगे इनका एक यूसूल है सुबा को पियो 900 ग्राम साम को पियो 200 ग्राम और फिर बोलो जैसरी राम ये इनका हिसाब है जी लेकिन मोहिश शर्मा लाक विरोध के बाद पांच राज्ये में चुना होना तीन में फिर जीत हासिल करना क्या लग रहा है मै आपसे कहता हूँ कि यह जीत है यह जीत EVM की है और मैं कहता हूँ कि आप अगर मोधी को वोट देते हैं तो दीजिए आज आपकी जो हालत है अगर उससे बत्तर हालत पे नरिंदर मोधी ने इस देश को लाके खडाना कर दिया तो मेरा नाम बदल दीजेगा और उठाकर फि ए जिश्वगुरू बन रहा है जी विश्वगुरू बन रहा है दुनिया भर май डंका बजना की अप भारत देश के जवान सुरखसित नहीं आतने है जिस देश में जवएन सुरखसित Using 15 जिडमे बताते हैं और झिस देश की बेटिया सुरखसित नहीं कैसे बिश्तFF रही ब मुसल्मान को लडाने से भारत विसुरू बन जाएगा ये बताई ना आप मुझे और आप इस देश के लोगों को इतिहास ही तो नहीं पढ़ाते हम से पूछिए हम बताएंगे आपको इतिहास के बारे में जिन मुसल्मानों की आप बात करते हो पहुंच जाए आप इंडिया चलाई तो उसके बाद में जब उससे पूछा जाता है कि आपने गोली क्यों चलाई तो कहा जाता है कि पठान जो है वो लड़ाई से भाग रहते जिस कारण हमने गोली चलाई 76 दिन पोस्ट माटम चला और एक पठान का बेटा खान अब्दुलगफार खान आगे आकर बोलता है कि अगर एक भी पठान की सीने पर के लावा अगर पीट पर गोली मिल गई तो पठान आजादी की लड़ाई से भार हो जाएंगे 74 दिन पोस्ट माटम चला और 76 पठानों की लास का पोस्ट माटम हुआ लेकिन एक भी पठान की पीट पर गोली नहीं पाई गई गई सबकी चाती पर गोली पाई गई और आज आप उसी देश में लोगों को हिंदू और मुसल्मान के नाम पर लड़ा रहें आप पढ़कर जो है वो हिभाजत कर रही है देश की उसमें मुसल्मान भी है पहुज में अगर अनाज पैदा करने में किसान भी हैं और किसान भी हैं मुसल्मान हर तरीके से देश की एकनोमी को डेवलब करने का काम कर रहें और मैं एक बात बोल देता हूं इस देश को बरबाद करने के ल वार आने वाले 10 साल के 50 साल में भी खतम नहीं हो सकती और इतने बेपकूप लोग हैं इस देश के जिनको पता होते हुए भी कि अंग्रेजों ने एक निती अपनाई फूट डालो सासन करो हिंदू को मुसलमान से मुसलमान को हिंदू से लडाकर मुठी बर अंग्रेज हमारे पर कपज़ा कर गए लेकिन आज दुबारा से यह फिर उसी गलती को धोरा रहे हैं अगर बिखे theor बटाकर से जीते तो सो करोण पांच गई सर उठागर जीने को किसी नहिंपना किया है पहले ऑंग्ым के बच्चे डॉक्टर इंजिनियर आईएस और आईपीएस बना करते थे आज इन्हों ने हिंदू के बच्चों को बजरंग डल आरे से इसमें घुषेड दिया और सिर्फ बीजेपी के नेताओं के बच्चे कोई बीसी सी आई में बिना क्रिकेट खेले जा रहा है को बीदेश में पढ़ राम ना होते तो आप नहीं आते राम से आप हैं यह याद रखिएगा आप से राम नहीं है राम से आप हैं अगर राम ना होते तो आपका भी वजूद नहीं होता और राम जिन्हों ने अपने जीते जी 14 वर्स का वनवास स्विकार किया और आज आप उन राम को तो महल दे रहे तो ये देश बर्बाद हो जाएगा और बर्बादी का कारण TV अक्वार के साथ साथ इस देश की जनता भी होगी जिस तरीके से चुनाव हर जगे होते जा रहे है अब 2024 को चुनाव आ गया बरना आप बैलेट पेपर से चुनाव करा लीजिए आपको पता चल जाएगा अगर यही नरेंदर मोदी 35 सीट भी लेकर आजा तो आप नाम बदल दीजेगा लेकिन अगर इभी अम्राथ तो साड़े 300 पार जाएगा यह बात आज मैं आपको लिखके दराओं चाहें देश में महिलाओं के साथ कुछ भी हो चाहें बेरोजगारी हो जनता को फरकी नहीं पड़ता जनता को वो सड़ववव जो मुर्गी जो चावल खाती है वो चावल देके इन्होंने खरीदने का काम करा है और जनता इसी रासन में बिक्चुकी है जनता को मानसिक तौर पर अपाहिज बना दिया लोग काम करने के लिए जाते नहीं गैस का सिलेंडर महंगा कर दिया लकडी तोड़ने पर केस कर दिया यही भाजपा ने किया है चलिए बहुत मुश्किर है हमारे साथ मोहिश रमाते हैं कहा कि EVM से चुनाओ जो है अगर हुआ तो साड़े 300 पार जाएगी भाजपा लेकिन EVM अगर हटा कर चुनाओ किया गया तो 35 सीट भी नहीं ला पाएंगे क्या कुछ अपडेट रहेगी देखते रहे हैं जुले रहे हैं प्यार भी के साथ